नमस्कार दोस्तों, स्वागा थे आपका अपने यूट्यूब चैनल तैरिये जीके पर सुद दोस्तों जैसे का आप सभी को पता है कि डेली रात में UPCCC PTE कलास होती है सेलेबस के एकॉर्डिंग टॉपिक वाज कलास होती है अब तक हमने तीन कलासेश कर ली है, तीन टॉपिक कर ली है जो हिष्ट्री यानि इतिहास का पहला टॉपिक था सेलेबस में आपका सिंदू हाटे की सभीता दूसरा टॉपिक था वैदी संस्क्रियती और तिसरा टॉपिक था बहुत धर्म और चौथर टॉपिक है जैन धर्म जो की आज हम लोग पढ़ने वाले हैं और जो लोगों ने बागी के तीन कलासेश नहीं देखे हैं तो चैनल पर प्लेलिश्ट बना दिये गया हैं जाके आप देख सकते हैं तो चली श्टार्ट करते हैं जैन धर्म के मौथूट प्रशन ऐसे ही सारे टॉपिक को क्लासेश करने के लिए चैन को सब्सक्राइब करके बेल लागन को प्रेस कर लें जिससे आपको हर एक वीडियो का नटिपके से मिलता रहे तो दोस्तो चली श्टार्ट करते हैं आज की क्लास पहला कौशन कर लेते हैं जैन धर्म में कूल कितने तिर्थंकर हुए हैं तो जैन परंपरा का अनुसार जैन धर्म में कूल 24 तिर्थंकर हुए हैं यानि कि इस कौश्चन का option number D जो की बिल्कुल सई है 24 तो चली अगला कौश्चन देख लेते हैं Q.2 कर लेते हैं जैनूओ के पहले तिर्थंकर कौन थे ? तो जैनूओ के पहले तिर्थंकर जो थे वे थे रिषब देव और आप्सन में तो रिषब दे नहीं है तो रिषब देव का अनिनाम क्या था ? तो उनका अनिनाम था आधितनाथ यानि कि इस question का option number ये जो कि बिल्कुल सही है तो चलिए अगला question देख लेते हैं Question number 3 कर लेते हैं निमलिखित में से कौन जैन धर्म के असली संस्तापक माने जाते हैं तो इसका सही answer है option number B, महवीर स्वामी जो महवीर स्वामी थे ये जैन धर्म के असली संस्तापक माने जाते थे और दोस्तो ये जो महवीर स्वामी है ये जैन धर्म के 24 वे तिरतंकर थे कितने 24 वे तिर ठंकर थे तो दोस्तों चलिए अगला कोशन देख लेते हैं कोशन हम 4 कर लेते हैं महावीर स्वामी का जन्म कहां हुआ था तो महावीर स्वामी का जन्म 540 इसापुरु में महावीर स्वामी का जन्म 540 इसापुरु में वैसाली के कुंडा गराम में हुआ था और इनकी मृतिव क्या हुए थी ये भी आपको याद रखना है महाज़ीर श्वामी का मृतिया हुए थी पावापुरी में और कब हुए थी 468 इसापुरों में ये भी आपको याद रखना है दोस्तों तो चलिए अगला question देख लेते हैं Question 5 कर लेते हैं महवीर का जन्म कि छत्री गोत्र में हुआ था? तो महवीर श्वामी का जन्म ज्यात्री छत्री में हुआ था यानि कि इस question का option number D जो कि बिल्कुल सही है और इनका बच्पन का नाम क्या था? तो दोस्तो इनका बच्पन का नाम था वर्धमान महवीर श्वामी का बच्पन का नाम था वर्धमान ये भी आपको याद रखना है तो चलिए अगला question देख लेते हैं Question number 6 कर लेते हैं महवीर की माता कौन थी? तो महवीर की जो माता थी वो थी तिरिस्तला यानि कि इस question का option number है जो की बिल्गुल सही है और उनके पिता का नाम क्या था? जो महवीर थे उनके पिता का नाम क्या था? तो उनके पिता का नाम था सिधार उनके पिता का नाम था सिधार आपको ये भी याद रखना है दोस्तो और यसूदा जो हैं उनकी पत्नी थी और जो अनोजा पिर्यदर्सनी है ये उनकी बेटी थी और दोस्तो मेरा पड़ा पसंद आ रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करना ना भूले क्योंकि बहुत जादा मेहनत काम लगता है दोस्तो वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है थोड़ा सा आप लोग मोटिवेट किया करें सपोर्ट किया करें और मैं जितना कोशन करा रहा हूं ये सभी कोशन बहुत ही महतपूर है यहां से कोशन आपको PT के एकजाम में दे किसापूरो में कहां हुई थी यह हुआ था पावापूरी में यानि कि इस कोशन का आपसर नंबर सी जो कि बिल्कुल सही है महवीर की मृतियू पावापूरी में हुई थी तो दोस्तो अगला कोशन देख लेते हैं कोशन अब एड कर लेते हैं महवीर का मूल नम क्या था इसका बच्पन का नाम था वर्धमान यानि कि इस कोशन का आपसर नंबर भी जो कि बिल्कुल सही है और दोस्तो गौतम का नाम क्या था तो गौतम का भी नाम आपको याद रखना है तो गौतम का नाम सिधार था इसे भी आपको याद रखना है तो चलिए अगला कोशन दे लेते हैं में ज यो और जीने दो खिश्elnे कहा था और ज यो और जीने दो यह किसे ने कहा था तो आपका सहिं आंसर है option नकर बी महवीर स्वामी महवीर स्वामी ने ज यो और जीने दो कहा था important question है दोस्तो बहुत बार यह question exam पूछा हुआ है तो आप लोग अच्छे से त्यार कर लिजिएगा तो चलिए अगलो question देख लेते हैं question number 10 जैन धर्म में पूर ग्यान के लिए क्या सब्द है तो जैन धर्म में जो भी पूर ग्यान का प्राप्त कर लेता है यानि जैन धर्म में पूर ग्यान के लिए कैवल सब्द का किसका कैवल सब्द का प्रियोग किया गया है यानि कि इस question का option number D जो की बिल्कुल सही है कैवल तो दोस्तो अगला कोशन देख लेते हैं कोशन नमबर 11 कर लेते हैं जैन सहित को क्या कहते हैं जैन सहित को क्या कहते हैं तो इसका सई आंसर है आप्सन नमबर A आगम जैन सहित को आगम कहते हैं तो दोस्तो अगला कोशन देख लेते हैं खुष्ण नमबर 12 कर लेते हैं भगवान महावीर के प्रथम C से कौन थे तो इसका सही आंसर है ऑफ्षन नमबर C जमाली भगवान महावीर के प्रथम C से जमाली थे तो दोस्तु अगला कोशन देख लेते हैं Question number 13 कर लेते हैं, सयाद वाद किसका सिधान थे? तो इसका सही answer है, option number D, जैन धर्म का सिधान थे. Question number 14 कर लेते हैं, प्रथम जैन संगीती का एयोजन कहां हुआ था? तो प्रथम जैन संगीती का एयोजन 322 इसापुरू में, खब 322 इसापुरू में, चंदरगुप्त मौरे के सासन काल में, अस्थुल बाहू के अधिक्स्ता में हुआ था? कहां पे हुआ था? तो यह हुआ थ एयोजन कहां हुआ था? तो इसका सही answer A, option number D, वल्वी में. यानि कि इस question का और D, जीकी बिल्गुल सही ये वल्वी में, और ये वल्वी जो है, ये गुजरात में है, ये कहां पे है? ये आपका गुजरात में पढ़ता है, जो वलवी है, ये गुजरात में पढ़ता है. और्धमाग दी तो दोस्तू अगला कोश्चन देख लेते हैं कोश्चन अब सेबंडिन कर लेते हैं और वरज सब्द किस धर्म से जुड़ा है तो और वरज सब्द जैन धर्म से जुड़ा हुआ है यानि कि इसका राइट एंसर है option number D, जैन धर्म question number 18 कर लेते हैं महावीर के मिलित्यू के बाद जैन संग का अगला अध्याच कोन हुआ तो इसका सही answer है option number B, सुधर्मन तो दोस्तों अगला question देख लेते हैं question number 19 कर लेते हैं जैन ग्रंथ, कल्पसुत्र की रचना किस ने की थी तो इसकी रचना की थी भद्र बाहू ने यानि कि इस question का option number C, जो कि इसका बिर्गुट सही है जैन ग्रंथ, कल्पसुत्र की रचना भद्र बाहू ने की थी तो दोस्तों अगला question देख लेते हैं question number 20 कर लेते हैं गौतम बुद का जन्म कब हुआ था तो इसका सही answer है option number A 563 यसापूरु में गौतम बुद का जन्म 563 यसापूरु में हुआ था तो चलिए अगला question देख लेते हैं question number 21 कर लेते हैं भर्ष शिछा का केंद्र था तो इसका सही answer है option number A विक्रम सीला बहुत शिच्छा का कैंद्र विक्रम सीला था तो दोस्तों अगला question देख लेते हैं Question number 22 कर लेते हैं भारत में सबसे बड़ा, बहुत अस्तूप कहा इसी है? तो आपका सही answer है Option number B, साची भारत में सबसे बड़ा, बहुत अस्तूप साची में इस्तित है important question है दोस्तो ये भी question exam में बहुत बार पूछा हुआ है मैं जितना question करा रहा हूँ ये सभी question बहुत important है तो आप लोग इन सभी question को अच्छे तरह से याद कर लिजेगा क्योंकि यहां से question आपको exam में देखने को जरूर मिलने वाले हैं तो आप लोग अच्छे से त्यार कर लिजेगा तो दोस्तो चलिए अगला question देख लेते हैं question number 23 कर लेते हैं भारत में सबसे प्रचीन विहार है तो इसका सही answer है option number A नलंदा next question कर लेते हैं question number 24 कर लेते हैं किस जैन ड्रचना में 16 महा जनपदों का उलेक मिलता है तो इसका सही answer है option number A यानि की भगवती सुद तो चलिए अगला question देख लेते हैं question number 25 कर लेते हैं और यह हमरा last question है जैन धर्म को अंतिम राजगी सरंच्छन की स्वन्स के सासकों ने दिया तो इसका सही answer है option number C गुजरात के चौलुक किया तो दोस्तो आज हम लोग बहुत धर्म को पूरे detail में complete कर लिया है और अगला topic आपके सलेबस में क्या है आप लोग comment करके जरूर बताइए और दोस्तो वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को like जरूर कीजिएगा और अभी तक चैनल पर नया है तो चैनल को subscribe कर ले और इसका video आपको description box में मिल जाएगा तो आप लोग वहाँ से जाकर download कर लेना तो मिलते हैं फीर next वीडियो में thank you